ओम शांति। आज 14 सितंबर 2023। Aaj ki Murli se बाबा हमें गुण सिखाते हैं डबल अहिंसक बनने का। जो पढ़ाई हम पढ़ रहे हैं, ये पढ़ाई की जो डिग्री हमें प्राप्त करनी है, उस डिग्री की ना जो बाबा ने बताई है, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम और अहिंसा परमो धर्म। अहिंसा परमो धर्म है ना, वो डिग्री को हासिल करना है। तो सतयुगी दुनिया में जो आत्माएं ना पार्ट प्ले करेंगी, देवी और देवताएं, उनका अहिंसा परमो धर्म है। हम्म? संगम युग पर शिव बाबा हम बच्चों को शिव शक्ति सेना, शिव शक्ति पांडव सेना टाइटल देते हैं और ये वही महाभारी महाभारत की लड़ाई है ना, जहाँ पर हम शिव शक्ति पांडव सेना ना कोई भी हिंसक हथियार के द्वारा युद्ध नहीं कर रहे हैं, लेकिन योग बल से ना पवित्र दुनिया की, सतयुगी दुनिया की स्थापना कर रहे हैं। तो कोई भी स्थूल हथियार नहीं है। हम ना ही कोई स्थूल हथियार से लड़ाई करते हैं, ना ही विकारों के वश होकर के कोई हिंसा करते हैं। तो बाबा बच्चों को बताते हैं कि हिंसा करना दुनिया के अंदर तो ना दोनों प्रकार की हिंसा करते हैं, काम कटारी भी चलाते हैं, एक दूसरे को दुख देते हैं और उसके साथ-साथ ना लड़ाई झगड़ा भी करते हैं और एक दूसरे को नुकसान पहुंचाते हैं। बाबा बच्चों को कहते हैं ये दोनों प्रकार की हिंसा तुम बच्चों को नहीं करनी है ना। काम कटारी चलाना ये भगवत गीता के अंदर भी बताया गया है कि महाशत्रु है, काम महाशत्रु है, इस पर विजय प्राप्त करना है। तो विकारों के वश होते हैं जो ना, और वो कामनाएं जब पूरी नहीं होती है तो क्रोध के वशीभूत हो जाते हैं और क्रोध के वशीभूत होकर के अपना ही नुकसान करते हैं, खुद भी दुखी होते हैं, दूसरों को भी दुखी करते हैं, अपने आप को चमाट लगाते हैं, अर्थात अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं। बाबा कहते हैं विकारों के वश हो अपने आप को कोई भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना है, न किसी दूसरे को नुकसान पहुंचाना है। हमें डबल अहिंसक बनना है। न सतयुगी दुनिया में देवी और देवताएं राज्य करते हैं। शिव बाबा हथेली पर बहिश्त लेकर आया है। सतयुगी दुनिया जहाँ पर अहिंसा परमो धर्म होगा, शेर और गाय भी एक घाट पर पानी पिएंगे। ये जो बताया गया है ये कितनी अहिंसक दुनिया होगी, नॉन वायलेंट दुनिया। इतना प्रेम, सद्भावना, शांति, एक दूसरे के प्रति सम्मान होगा।
ऐसी दुनिया में हमें चलना है। तो वो संस्कार सतयुग में चलने के अभी ही तो भरने हैं, सतयुग में जाकर के नहीं, अभी संगम युग पर इन संस्कारों को अपने अंदर भरना है। दैवी गुणों को अपने अंदर भरपूर अपने आप को बनाना है। अवगुणों को छोड़ते जाना है और दैवी गुणों को धारण कर अपने आप को दैवी दुनिया के लायक बनाना है। तो कोई भी प्रकार की हिंसा ना हमें नहीं करनी है। अहिंसा परमो धर्म, इसको अपना करके अपने आप को देवी देवता ना बनने के लायक बनाना है। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।